आज डिस्कस कर रहे हैं 1 अप्रैल 2023 से, यानी कि नए फाइनेंशियल ईयर से बहुत सारे रूल्स, चाहे वो Income Tax के हैं या GST के, चेंज होकर एप्लीकेबल हो जाएंगे, जो आपको पता होना ज़रूरी है। इस वीडियो में मैं काफ़ी सारे चेंजेस कवर कर रही हूँ, तो वीडियो थोड़ी सी लंबी रहेगी। अगर आपको इसकी डिटेल में नॉलेज लेनी है तो वीडियो को पेशेंस के साथ एंड तक देखिएगा, और मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, और इतनी इंपॉर्टेंट वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं अपनी कम्युनिटी के साथ through WhatsApp, Telegram and Twitter. बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ। हमारे कोर्सेज का बेनिफिट लेने के लिए विजिट करिए study wudy डॉट कॉम को। यहाँ आपको हमारे कोर्सेज मिलेंगे जैसे accounting, TDS, TCS, GSTR two B reconciliation, MSME, GST nine nine C, GST, income tax, mega combo and automation of balance sheet. जिस भी कोर्स में आप इंटरेस्टेड हो study wudy डॉट कॉम को विजिट करें। इनके बारे में डिटेल में डिस्कशन करूंगी मैं वीडियो के एंड में। नया फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हो रहा है, that means financial year begin होते ही आपको चेंज करनी है अपनी इनवॉइस की सीरीज। जी हाँ, पहला काम क्या करिए, अपने Invoice Series पे ध्यान दीजिए। अगर आप पिछली Invoice Series कंटिन्यू करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, बट बीच में कोई भी गैप नहीं होना चाहिए, या फिर आप नई invoice series according to the new financial year start कर सकते हैं। दूसरा आपको ध्यान देना है अपनी Turnover Calculation पे। फाइनेंशियल ईयर क्लोज हो गया है, क्लोज होते ही फाइनेंशियल ईयर आपकी एग्रीगेट Turnover आप निकाल सकते हो। एग्रीगेट Turnover के बेसिस पे GST में आपकी बहुत सारी चीज़ें डिसाइड होती हैं। जैसे अगर आपको कंपोजिशन स्कीम लेनी है तो आपके लिए Turnover की लिमिट 1.5 करोड़ है। आपको क्यूआरएमपी स्कीम लेनी है, आपके लिए Turnover की लिमिट 5 करोड़ है। आप पर ई इनवॉइस की एप्लीकेबिलिटी है तो आपकी Turnover की लिमिट 10 करोड़ है। इसीलिए अपनी एग्रीगेट Turnover की कैलकुलेशन ज़रूर कर लें। और एग्रीगेट Turnover GST में कैसे कैलकुलेट होती है, इस तरह की वीडियोस ऑलरेडी हमारे चैनल पे डली हुई है, आप उन्हें सर्च करें और एग्रीगेट Turnover को कैलकुलेट करें। अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए कि मैम लेटेस्ट ही वीडियो बना दो एग्रीगेट Turnover की कैलकुलेशन के लिए, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो ये थे दो इंपॉर्टेंट काम जो आपको बिल्कुल ही beginning of the financial year में करने हैं, ताकि आप अपनी जो आगे के, अ, कंप्लाइंस हैं उन्हें प्रॉपरली कर सकें। अब डिस्कस करते हैं changes.
One by one.
अब हम डिस्कस करेंगे चेंजेस जो बजट 2023 के थ्रू आए। पहले हम डिस्कस कर रहे हैं Slab Rate में चेंज। तो Slab Rate दो तरह की है, new regime and old regime. Old regime में कोई भी चेंज नहीं हुआ है, सारे चेंजेस नए regime में हुए हैं। नया regime पहले इंडिविजुअल एंड एचयूएफ के लिए एप्लीकेबल था, अब इसे एओपी, बीओआई एंड एजेपी के लिए भी एप्लीकेबल कर दिया गया है। इसका टैक्स स्ट्रक्चर बिल्कुल ही चेंज कर दिया गया है। इसमें 3 लाख तक की इनकम को एग्जाम्प्ट कर दिया गया है, 3 से 6 लाख पे 5% टैक्स रेट एप्लीकेबल करा गया है, 6 से 9 लाख अगर आपकी इनकम है तो 10%, 9 से 12 15%, 12 से 15 20% और 15 से ऊपर होते ही सीधा 30% का टैक्स ब्रैकेट लाया गया है।
यहाँ मैं आपके साथ बहुत ही ब्रीफ में डिस्कशन कर रही हूँ। अगर आपको डिटेल में जानना है तो हमारे चैनल में आइए, वीडियो सेक्शंस में आइए। तो यहाँ मैंने ऑलरेडी डिटेल में Income tax Slab Rate की वीडियो बना रखी है। इस वीडियो को डिटेल में समझिए, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन के नीचे भी डाल रही हूँ। तो ये था Slab Rate में चेंज, सेस सेम एप्लीकेबल रहेगा जो पहले था। और अब नए टैक्स Regime को डिफ़ॉल्ट ऑप्शन डाल दिया गया है, यानी कोई पर्सन अगर अपने आप नहीं बताएगा कि उसे Old Regime में जाना है या नए Regime में, तो बाय डिफ़ॉल्ट उसका नया Regime सिलेक्ट हो जाएगा। और एक बार ये ऑप्शन एक्सरसाइज कर ली जाए तो इंडिविजुअल एचयूएफ तो इसे हर साल चेंज कर सकते हैं जिनकी बिजनेस की इनकम नहीं है, पर अगर आपकी बिजनेस इनकम है तो एक बार वो अगर ये ऑप्शन एक्सरसाइज कर ले तो इसे एक ही बार फिर विड्रॉ कर पाए। एक बार अगर उन्होंने ये ऑप्शन ऑप्ट कर लिया तो फिर आगे के सालों में भी उनकी वही एप्लीकेबल रहेगी। और this option can be withdrawn only once and thereafter individual HUF will not be eligible to exercise the option of the concessional rate again except in case such individual HUF ceases to have the business income. तो यहाँ पे मीनिंग ये है कि इंडिविजुअल HUF जिनका बिजनेस नहीं है वो तो एवरी ईयर स्विच कर सकते हैं Old Regime या न्यू Regime पे, पर जिनका बिजनेस है तो वो एक ही बार स्विचिंग कर पाए। नए टैक्स Regime की खास बात यह है कि इसमें बहुत सारी डिडक्शंस आपको अलाउड नहीं है, बट गुड न्यूज़ ये है कि इस बार गवर्नमेंट ने आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन नए Regime में अलाउ करी है। तो अगर आपकी सैलरी इनकम है या पेंशन इनकम है, पहले नए Regime में पचास हज़ार की स्टैंडर्ड डिडक्शन नहीं मिलती थी, अब आपको मिलेगी। और साथ ही गवर्नमेंट ने एक और डिडक्शन अलाउ करी है। पहले eighty C C D two जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन था पेंशन फंड में वो अलाउड, अग्निवीर कॉर्पस फंड की उसमें भी अगर एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करेगा तो सेक्शन eighty double C H two इसकी डिडक्शन नए Regime में प्रोवाइड करेगा। साथ ही एक और गुड न्यूज़ है, जिन पर्सन्स को फैमिली पेंशन मिलती है, फैमिली पेंशन की डिडक्शन पहले नए Regime में नहीं मिलती थी, अब उसकी डिडक्शन जो है one third of the pension और fifteen thousand which ever is lower वो अलाउ कर दी गई है नए Regime में भी। तो सिर्फ यही डिडक्शन नए Regime में अलाउ है जो आपको स्क्रीन पे दिख रही है। इसके अलावा नए Regime में कोई भी डिडक्शन नहीं मिलती है। यानी धीरे धीरे गवर्नमेंट का फोकस हो रहा है कि आप बिना इन्वेस्टमेंट्स के ही अपना टैक्स सेव करें। क्यों ऐसा किया जा रहा है? क्योंकि गवर्नमेंट के कंट्रोल में इन्वेस्टमेंट्स एंड डिडक्शंस नहीं थे। लोग कोई भी जो इन्वेस्टमेंट उन्होंने करी भी नहीं है उसको एज अ डिडक्शन क्लेम कर लेते थे। तो वो कंट्रोलिंग खत्म करने के लिए, अपना काम कम करने के लिए गवर्नमेंट ने ज़्यादा फोकस कर दिया है इस बार से नए टैक्स Regime पर। आपने सुना होगा कि बजट के बाद सात लाख तक की इनकम पे बताया जा रहा है कि कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। वो कैसे पॉसिबल होगा? क्योंकि अभी आपने Slab Rate में देखा कि वो तो बता रही है कि तीन लाख तक की इनकम के बाद टैक्स रेट एप्लीकेबल है। वो पॉसिबल होगा Rebate अंडर सेक्शन 87A से। ये Rebate अभी तक आपको मिलती थी 5 लाख तक की इनकम पे, ठीक है। अब नए Regime के लिए इसे 7 लाख तक की इनकम पे एप्लीकेबल कर दिया गया, यानी 7 लाख तक की अगर आपकी इनकम है तो जितना भी टैक्स बनेगा वो सारा Rebate मिलके आपको जीरो हो जाएगा, ठीक है। और ये जो Rebate मिलती है ना, बहुत क्लियर रही है, ये सिर्फ रेजिडेंट्स को मिलती है, एच यू एफ्स को नहीं, ना ही नॉन रेजिडेंट पर्सन्स को। नेक्स्ट चेंज किया गया है Surcharge में। Surcharge में पहले 37% का हायर रेट एप्लीकेबल था, ये हायर इनकम पर्सन्स के लिए होता है। अब इसकी जो लिमिट है वो 25% कर दी गई, यानी 2 करोड़ से अबव आपकी जितनी भी इनकम होगी उस पर 25% का ही Surcharge लगेगा। पहले 5 करोड़ से अबव पर 37% का Surcharge था, तो हायर इनकम वाले पर्सन को इसका बेनिफिट मिलेगा। अगला चेंज किया गया है सेक्शन 44AD, जो आपकी Presumptive टैक्सेशन स्कीम है, इसमें जो लिमिट है इसमें आने के लिए, सेक्शन में आने के लिए इसे 3 करोड़ कर दिया गया है, बट इसमें कंडीशन लगाई गई है कि आपकी जितनी भी बिजनेस की रिसीट वो 5% से ज्यादा कैश में नहीं होनी चाहिए, तभी आप इसका बेनिफिट ले पाओगे। डिटेल में इसकी वीडियो देखनी है तो हमारे चैनल पे आइए, मैंने डिटेल में इसकी भी वीडियो डाली हुई है, क्योंकि जब बजट आया था तो मैंने डिटेल वीडियो डाली थी। ये, ये टैक्स ऑडिट लिमिट्स की जो मैंने वीडियो डाली थी, this you can watch in detail, सारा इसमें मैंने एग्जाम्पल्स के साथ बताया कैसे ये लिमिट वर्क करेगी। और 44ADA जो प्रोफेशनल्स के लिए है Presumptive टैक्सेशन का सेक्शन, उसकी भी लिमिट 75 लाख कर दी गई है 50 लाख से, उसकी भी यही कंडीशन है कि अगर आपकी जो रिसीट्स है वो अप टू 5% इन कैश है तो ही आप इस ऑप्शन को ऑप्ट कर पाओगे। डिटेल में वो वीडियो जरूर देखना, डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दी है। अगला चेंज किया गया है एमएसएमई के लिए। एमएसएमई की पेमेंट टाइमली मिले तो गवर्नमेंट ने चेंज कर दिया सेक्शन 43B में कि अब एमएसएमई की अगर पेमेंट होल्ड करी जाएगी बियॉन्ड द टाइम लिमिट जो प्रिस्क्राइब है एमएसएमई एक्ट में तब दी जाएगी, तो फिर उसकी जो एक्सपेंस है उसकी डिडक्शन अलाउ नहीं करी जाएगी। इसकी डिटेल वीडियो देखिए, वो भी मैंने यहाँ पे ऐड करी हुई है चैनल पे। ये this good news in budget for MSME, इस वीडियो को ज़रूर देखें एमएसएमई की इस जो नए चेंज है उसको डिटेल में देखने के लिए, क्योंकि इसमें मैंने एग्जाम्पल्स के साथ एक्सप्लेन करा है। इसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे रही हूँ। वैसे मैं आपको साथ साथ दिखाई रही हूँ वीडियो, आप चैनल पे आके आराम से देख सकते हैं। Next change is in TCS and TDS rates. तो इसकी लिस्ट बहुत ही लंबी है और डिटेल में मैंने वीडियो बना रखी है ये TDS एंड TCS के नए रेट। आप इस वीडियो को देखें, इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं TDS एंड TCS के रेट्स में, और TDS एंड TCS ना अपने आप में एक अलग ही कंसल्टेंसी का काम है, तो इसका हमने अलग कोर्स लॉन्च कर रखा है TDS एंड TCS का डिटेल कोर्स, हर, हर तरह की इसमें कवरेज है। इवन जो अब चेंजेस आ रहे हैं 1 अप्रैल से, जो नए रेट एप्लीकेबल है TDS एंड TCS के, वो भी इस वीडियो, इस कोर्स में कवर हो जाएंगे। TDS एंड TCS का काम पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लगता है, मेरे को, मैं इंजॉय करती हूँ उसे करते हुए, और, और भी बहुत सारे पर्सन हैं जो खुद की प्रैक्टिस इसमें कर सकते हैं। अलग ही एक फील्ड है ये प्रैक्टिस का, मतलब इसमें भी आप अच्छा खासा अर्न कर सकते हो। बहुत ही लिमिटेड प्राइस पे ये कोर्स अवेलेबल करा रखा है, तो इसका बेनिफिट ज़रूर लीजिए। तो TDS एंड TCS के सभी चेंजेस इसमें मेरी स्लाइड में कवर है, वो मैंने अलग से वीडियो बना रखी है। नेक्स्ट चेंज है amendment for plugging double benefit of interest on housing loan, यानी अब अगर आपने हाउसिंग लोन ले रखा है उसके इंटरेस्ट की डिडक्शन अगर आपने house income from housing property में इंटरेस्ट की डिडक्शन अगर आपने क्लेम कर ली है सेक्शन 24 में डिडक्शन लेके, तो अब आप उसको जब प्रॉपर्टी को बेचोगे तो उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से उसे माइनस नहीं कर सकते। इसकी भी डिटेल वीडियो यहाँ मैंने चैनल पे बनाई है। This one capital gain calculation interest on housing loan का कैपिटल गेन कैलकुलेशन में फ़ायदा अब नहीं मिलेगा, तो ये वीडियो देखना इसके लिए डिटेल में, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया। नेक्स्ट चेंज है आपका 26 एएस चेंज हो गया है। जी हाँ, अब 26 एएस की बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको एआईएस में ही दिखेंगी। 26 एएस से वो रिमूव कर दी गई है। कहाँ पर आपको दिखेंगी वो? एआईएस में। जैसे कि आपका जो डिटेल ऑफ टैक्स पेड है, जैसे आपने अपना एडवांस टैक्स पे किया या सेल्फ असेसमेंट टैक्स पे किया, तो अगर आप उसको 26 एएस में ढूंढोगे अब तो वो नहीं मिलेगा, वो दिखेगा आपको आपके एआईएस में। आपकी एसएफटी ट्रांजैक्शंस, आपकी जो Turnover थी पहले जो थ्री बी की Turnover आपको 26 एएस में दिखती थी, वो भी अब आपके एआईएस में चली जाएगी। इसकी भी डिटेल वीडियो मैंने चैनल पे कवर करी है, जिसे आप लोगों ने बहुत पसंद किया। यहाँ पे आपको दिख रही है ये वाली वीडियो और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो डिटेल में जाने के लिए इसे जरूर देखें। नेक्स्ट चेंज, अभी इसकी नोटिफिकेशन अवेटेड है। GST 9 की लेट फी फाइनेंशियल ईयर 2023 से गवर्नमेंट कर रही है रिड्यूस। अगर आपकी Turnover 5 करोड़ तक है तो फिफ्टी रुपीज़ पर डे की लेट फी लगेगी और मैक्सिमम होगी ये point four percent of turnover in state of union state और यूनियन टेरिटरी। 5 से 20 करोड़ के लिए हंड्रेड रुपीज़ पर डे और मैक्सिमम वही है 20 करोड़ अबव के लिए टू हंड्रेड रुपीज़ पर डे की लेट फी एप्लीकेबल होगी। Now moving on to some more important changes budget के साथ तो जो आए हैं वो मैंने मोस्टली कवर कर लिए जो इंपॉर्टेंट थे। आपको डिटेल में देख आ, समझना है तो आप मेमोरेंडम भी बजट का रीड कर सकते हैं। अब मैं आपको ले आई हूँ ई इनवॉइस पोर्टल पे। यहाँ पे एक नई फंक्शनैलिटी अवेलेबल कराई गई है, voluntary enablement of e invoice. यानी मान लीजिए आपकी Turnover लेस देन 10 करोड़ है, बट फिर भी आप चाहते हो कि हम अभी से तैयार हो जाएं, हो सकता है जल्दी ही आप पर एप्लीकेबल हो जाए इनवॉइस, क्योंकि 5 करोड़ की Turnover पे ई इनवॉइस लाने का गवर्नमेंट का प्लान है। तो आपके लिए वॉलेंट्री एनेबलमेंट की ऑप्शन दे दी गई है। ई इनवॉइस को आप अपनी इच्छा से भी अब चूज कर सकते हैं कि आपके आगे की इनवॉइसिंग सारी ई इनवॉइस हो, ताकि आप तैयार हो सके फ्यूचर के लिए।
ठीक है, अगर इसकी डिटेल वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट कर देना, मैं आ, कोशिश करूँगी इस पर डिटेल वीडियो बनाने की। तो आप वॉलेंट्री अपनी मर्जी से ई इनवॉइस बना सकते हो। कैसे बनता है ई इनवॉइस, ऑलरेडी मेरे चैनल पे वीडियो है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो हमारे चैनल की वीडियोस को ना मिस ना करा करें। Now moving on to very important thing, link your PAN with Aadhaar. अभी मैं वीडियो को आज 22 मार्च को बना रही हूँ, that means आपके पास टाइम है 31 मार्च तक आपको पैन आधार लिंक करना है। बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत से पर्सन तो वेट कर रहे हैं कि शायद गवर्नमेंट इसकी डेट एक्सटेंड, बट ऐसी किसी उम्मीद में ना रहे क्योंकि 31 मार्च तक अगर आपने पैन आधार लिंक नहीं करोगे अपना तो आपका पैन हो जाएगा इनऑपरेटिव। ठीक है, और आपकी जो Income tax return है फाइनेंशियल ईयर 19-20 की, उसकी भी लास्ट डेट है भरने की अपडेटेड रिटर्न में 31 मार्च 2023। ऐसे ही GST पोर्टल पे ऑप्शन आ रहे हैं कि आपको अगर मैंने बताया अगर आपकी Turnover 1.5 करोड़ तक है और आप चाहते हैं कि मैं नॉर्मल टैक्स पेयर से कंपोजिशन टैक्स पेयर बन जाऊं, तो C M P zero two को फाइल करने की भी लास्ट डेट 31 मार्च ही। ई इनवॉइस में एक और अपडेट आया था, mandatory reporting of 6 digits H S N code as per notification number 78। अगर आपकी Turnover 5 करोड़ से ज़्यादा है तो ये मैंडेटरी था कि आप इनवॉइस पर अपने 6 डिजिट से ज़्यादा सिक्स डिजिट का एच एस एन मेंशन करें। अभी तक पर्सन 4 डिजिट का H S N mention mention कर देते थे, तो अगर अब आप ऐसा नहीं करोगे आपका ई इनवॉइस डिसेबल हो जाएगा, आपको बनाने ही नहीं दिया जाएगा। तो मैंने मेजरली काफ़ी सारी चीज़ें कवर कर ली हैं। अगर अभी भी आपको लग रहा है कि कुछ चीज़ें मैंने मिस कर दी हैं तो आप वीडियो के कमेंट में ज़रूर डालिएगा, ताकि कोई भी पर्सन जो वीडियो देख रहा है उससे बेनिफिट ले सके। और हमारी वीडियोस इस हमारे चैनल पे मैंने ज़्यादातर कवरेज कर रखी है। देखिए जब से बजट आया था ना, बजट आने के बाद से मैंने बहुत सारी वीडियो डाली पैन आधार लिंक करने की, income tax slab rate, GST के चेंजेस, इनडायरेक्ट टैक्स में GST के जो चेंजेस अनाउंस हुए वो आपको जाने तो ये वीडियो देख लेना, क्योंकि अभी ये चेंजेस अनाउंस्ड हैं, जब तक नोटिफिकेशन नहीं आएगी तब तक ये एप्लीकेबल नहीं होंगे, इसलिए मैंने इन्हें कवर नहीं करा है। ठीक है, अनाउंस तो बहुत सारे चेंजेस हैं GST के, बट वो एप्लीकेबल कब होंगे, जब नोटिफिकेशंस रिलीज होंगी। ऐसे ही आपको अपना टैक्स कैलकुलेशन करना है, टैक्स कैलकुलेटर चाहिए तो ये वीडियो देखना। Income tax के कुछ चेंजेस मैंने यहाँ हाईलाइट अलग से डाली थी, स्टैंडर्ड डिडक्शन की वीडियो अलग डाली थी, Rebate की, इंश्योरेंस में चेंज यानी कि आपके जो इंश्योरेंस है इसमें भी चेंज हुआ है लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी में, इस वीडियो को ज़रूर देखना, ये भी नया चेंज है। लिमिट्स में चेंज किया गया एग्जाम्पशन ऑफ लाइफ इंश्योरेंस की, जो हमारे प्रिजम्पटिव टैक्सेशन स्कीम्स हैं उनकी लिमिट्स में चेंज की वीडियो है ये। ठीक है, then जो एमएसएमई का चेंज है उसकी video, interest on housing loan का बेनिफिट अब आपको कैपिटल गेन में नहीं मिलेगा उसकी वीडियो है। ठीक है, बजट फॉर सीनियर सिटीजन मैंने अलग से बनाया था, नए Slab Rate के बारे में इसमें पूरी डिस्कशन है। TDS एंड TCS के रेट्स चेंजेस की पूरी डिस्कशन इस वीडियो में डिटेल में करी गई है और आप सभी ने बहुत पसंद भी करी है। 26 एस के चेंजेस यहाँ पर मैंने इस वीडियो में कवर करे थे। इसी तरह से इंपॉर्टेंट वीडियो में डाल ही रही हूँ, आप देख रहे हैं जियो कोडिंग ऑफ एड्रेस की ऑप्शन आई है GST पोर्टल पे, इसको ज़रूर कर ले कंप्लाई। ये कुछ ही स्टेट्स पे एप्लीकेबल है, दिल्ली एंड हरियाणा पे अभी। ठीक है, न्यू GST रेट्स की मैंने वीडियो डाल दी थी, ये तो एक मार्च से इफेक्टिव हो गए थे। और अभी कुछ नोटिफिकेशंस ना गवर्नमेंट की तरफ से पेंडिंग, GST काउंसिल की मीटिंग हुई थी पर गवर्नमेंट की तरफ से अभी उनकी नोटिफिकेशंस पेंडिंग है, तो जैसे ही नोटिफिकेशंस आएंगी वो चेंजेस तभी एप्लीकेबल होंगे। ठीक है, तो मेक श्योर इन चेंजेस के साथ अपनी फाइनेंशियल ईयर की शुरुआत करें और इन्हें ना भूलें, इनको कंप्लाई करते हुए ही सारा काम करें।
अब डिस्कस करते हैं हमारे कोर्सेज के बारे में। अभी हमने नया Accounting कोर्स लॉन्च करा है आप सभी की रिक्वेस्ट पे और ये बहुत ही पॉपुलर हो गया ऑलरेडी। इसमें बहुत सारे पर्सन एनरोल कर चुके हैं, ये प्री बुकिंग में है, बहुत सारी वीडियोस इसकी बन चुकी हैं, कुछ प्रोसेस में है और बहुत ही पॉकेट फ्रेंडली कोर्स हमने आपके लिए लॉन्च करा है। इसके बाद आप कहीं भी अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हैं Accounting की। साथ ही हमने TDS and TCS course provide कर रखा है, अगर आप अपनी खुद की कंसल्टेंसी स्टार्ट करना चाहते हैं TDS TCS में, क्योंकि एक अलग ही फील्ड है प्रैक्टिस का, तो वो आप इस कोर्स को लेने के बाद बिल्कुल कर सकते हैं। TDS ऑन प्रॉपर्टी एक अलग ही टॉपिक हो जाता है, बहुत से पर्सन प्रॉपर्टी को सेल या परचेज करते हो कंफ्यूज होते हैं टैक्स में ना, TDS में, तो इस कोर्स का आप बेनिफिट लीजिए, बिल्कुल ही मिनिमम प्राइस पे अवेलेबल है। Then three B reconciliation with two B, ये कोर्स आपके लिए अवेलेबल कराया क्योंकि रिकॉन्सिलेशन GST में अब इतने इंपॉर्टेंट हो सक, हो चुके हैं, आप इन्हें मिस नहीं कर सकते। तो लाइव थ्री बी फाइलिंग है with proper two B versus two A reconciliation और बहुत ही मिनिमम कॉस्ट पे अवेलेबल है। सिर्फ रिको सीखना है, थ्री बी फाइलिंग नहीं सीखनी, तो वो कोर्स अलग से अवेलेबल है। एमएसएमई पे गवर्नमेंट का फोकस है कि सभी businessman खुद को एमएसएमई में रजिस्टर करके एमएसएमई के बेनिफिट्स लें, ये कोर्स भी आपके लिए अवेलेबल करा रखा है हमने। देन हमारे कॉम्बो हैं कुछ और GST, income tax, ITR, TDS के कोर्सेज हैं। मेगा कॉम्बो में हमारे GST, income tax, ITR, TDS and automation of balance sheet course include है। इस कोर्स में बहुत सारे पर्सन एनरोल कर रहे हैं। Then automation of balance sheet का कोर्स, ये क्या है? बैलेंस शीट तो आप सभी को आती है बनानी, बट आप कैसे बनाते हो? एक एक चीज को, एक एक फिगर को एक्सेल में लिंक करते हो मैनुअली। अगर मैं आपको कोई ऐसा तरीका बता दूं कि आप चाहे अपने क्लाइंट को डेली बैलेंस शीट दे दो, तो वो, अगर मैं कहूं कि मेरे पास एक ऐसा तरीका है कि आपका क्लाइंट चाहे डेली आपके पास आ जाए और आपसे बैलेंस शीट मांगे तो आप पांच ही मिनट में उसे दे सकते हो, वो यही तरीका है जो इस कोर्स में बताया गया है। बहुत सारे पर्सन्स ने इसका बेनिफिट लिया है। इवन आप अगर ऑलरेडी जॉब करते हो या अपना खुद का प्रैक्टिस करते हो, कंसल्टेंसी देते हो, तो ये कोर्स ना आपकी कंसल्टेंसी को, आपकी प्रैक्टिस को या आपकी जॉब प्रोफाइल को और भी इम्प्रूव कर देगा, क्योंकि इसमें ऐसे ऐसे फॉर्मूलाज डिस्कस करे गए हैं जो आपको सिर्फ बैलेंस शीट के लिए ही नहीं और भी कई चीजों के लिए काम आएंगे। तो इस कोर्स का ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट लीजिए। कुछ और भी कॉम्बो अवेलेबल करा रखे हैं हमने, तो आप यहाँ पे आके चेक कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत है तो हमारी टीम के नंबर दिए हैं, ईमेल आईडी दी है, इनके साथ आप बात कर सकते हैं। Thank you for watching, bye bye.